भारतीय बाजार में नई टाटा सफारी और हैरियर फेसलिफ्ट एसयूवीज लॉन्च हो चुकी हैं और लॉन्च के साथ ही टाटा की इन दोनों एसयूवीज की सेफ्टी रेटिंग्स भी सामने आई हैं, जो वाकई में दंग कर देने वाली थीं। जी हां, क्योंकि इन दोनों ही एसयूवीज ने global NCAP crash test programme में अब तक का सबसे ज्यादा स्कोर हासिल किया है। वहीं नई टाटा सफारी और हैरियर फेसलिफ्ट ने भारत के टॉप टेन सेफेस्ट कारों की लिस्ट में अपना नाम सबसे ऊपर दर्ज करवाया है। टाटा की सफारी फेसलिफ्ट और हैरियर फेसलिफ्ट ने फोक्सवैगन वर्टस, टाइगुन और स्कोडा स्लाविया को इस लिस्ट में नीचे धकेलते हुए क्रमशः पहला और दूसरा स्थान हासिल किया है। यहाँ पर मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि जो ग्राहक ये सोच रहे होंगे कि भारत में सबसे ज्यादा कारें बेचने वाली दो कंपनियां मारुति सुजुकी और ह्युंडई की कारें भी होंगी, पर ऐसा नहीं है। इस सूची में मारुति और ह्युंडई की कारें कहीं भी दूर दूर तक दिखती नजर नहीं आ रही हैं। हालांकि हाल ही में ह्युंडई की नई वरना ने ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट में फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग्स हासिल की हैं, लेकिन इसके बावजूद भी ये गाड़ी टॉप टेन सेफेस्ट कारों की लिस्ट में अपनी जगह नहीं बना पाई है। वैसे बड़ी ही कमाल की बात है कि जहां टॉप टेन सेलिंग कारों की सूची में इन दोनों ही कंपनियों की गाड़ियां दिख जाती हैं, लेकिन जब बात आती है सेफ्टी की तो टॉप टेन सेफेस्ट कारों की लिस्ट में इन दोनों ही कंपनियों की गाड़ियां कहीं भी नजर नहीं आती हैं और इसके बावजूद भी भारतीय ग्राहक बड़े ही जबरदस्त तरीके से इन दोनों ही कंपनियों की गाड़ियां खरीद रहे हैं। तो चलिए नजर डालते हैं भारत में मौजूद टॉप टेन सेफेस्ट कारों की लिस्ट पर, जहां पहले स्थान पर जगह बनाई है टाटा हैरियर ने। जैसे कि नई हैरियर एसयूवी को बेहतर सुरक्षा फीचर्स के साथ लॉन्च किया गया है, जिसके बेस वेरिएंट से ही सिक्स एयरबैग्स मिलते हैं, जबकि इसके टॉप एंड वेरिएंट में सेवन एयरबैग्स दिए गए हैं। वहीं अन्य सेफ्टी फीचर्स के अलावा अब इसे अडास टेक्नोलॉजी से भी लेस किया गया है। वहीं ग्लोबल एनकैप में अडल्ट पैसेंजर सेफ्टी में एसयूवी ने चौंतीस में से 33.05 अंक हासिल किए हैं और चाइल्ड पैसेंजर सेफ्टी में 49 में से 45 अंक प्राप्त करके सेफेस्ट कारों की सूची में नंबर वन की रैंक हासिल की है। बात करूं इस एसयूवी के टोटल स्कोर की, तो इसने क्रैश टेस्ट में टोटल सेफ्टी स्कोर हासिल किए हैं 78.05। अब बात करते हैं भारतीय मार्केट में दूसरी सबसे सेफेस्ट कार की, जहां समान सेफ्टी फीचर्स से लेस नई सफारी हैरियर के समान अंक और सेफ्टी रैंकिंग के साथ उपेक्षित रूप से वापस आई है, जहां इसकी कीमत शुरू होती है सोलह लाख उन्नीस हजार रुपए एक्स शोरूम से। वहीं इस थ्री सिटिंग रो वाली एसयूवी में EVD, ESP, tyre pressure monitoring system, cruise control, driver attention alert, hill descent control, emergency call और ब्रेकडाउन अलर्ट जैसे अन्य safety features दिए गए हैं। और इतने सारे safety features होने की वजह से ही ये गाड़ी global NCAP crash test safety ratings में नंबर सेकंड की पोजीशन हासिल कर सकी है। अब बात करते हैं भारतीय मार्केट में तीसरी सेफेस्ट कार की, तो यहाँ पर नंबर आता है फोक्सवैगन वर्टस का। जैसे कि जर्मन ऑटो दिग्गज की कॉम्पैक्ट सेडान टाटा हैरियर और सफारी के आने से पहले भारत की सबसे सुरक्षित कारों में नंबर वन पर थी, जहां स्कोडा स्लाविया के साथ वर्टस ने ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्टिंग के माध्यम से अडल्ट और चाइल्ड पैसेंजर सेफ्टी रैंकिंग में उच्चतम फाइव स्टार रेटिंग हासिल की थी और इसी के साथ भारत की पहली सेफेस्ट सेडान भी बन गई थी, जहां वर्टस ने अडल्ट सेफ्टी में 34 में से 29.71 और चाइल्ड सेफ्टी में 49 में से 42 अंक हासिल किए थे। बात करूं टोटल स्कोर की, तो वर्टस ने सेफ्टी में हासिल किए थे 71.71 स्कोर्स। Top 10 सेफेस्ट कारों की लिस्ट में चौथे नंबर पर है स्कोडा स्लाविया। जैसे कि वर्टस के लिए उपयोग किए गए प्लेटफॉर्म पर बेस्ड स्लाविया स्कोडा का प्रमुख मॉडल है, जिसने पिछले साल पुरानी रैपिड सेडान की जगह ली थी। बेहतर सेफ्टी के साथ नए प्लेटफॉर्म ने सेडान को ग्लोबल एनकैप में उच्चतम सुरक्षा रेटिंग हासिल करने में मदद की और स्लाविया ने वर्टस के समान ही सेफ्टी पॉइंट्स हासिल किए थे। पांचवें नंबर पर है फोक्सवैगन टाइगुन, जहां टाइगुन कॉम्पैक्ट एसयूवी फोक्सवैगन की अब तक की भारत की सबसे सुरक्षित एसयूवी थी, जब तक कि हैरियर और सफारी ने ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट में इसको पीछे नहीं छोड़ा। एसयूवी ने पिछले साल ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट में एडल्ट और चाइल्ड सेफ्टी में परफेक्ट फाइव स्कोर हासिल किए थे, जो भारत की किसी भी कार के लिए पहली बार था। लेकिन टाटा की हैरियर और सफारी के आने के बाद टाइगुन अब भारत में तीसरी सबसे सेफेस्ट एसयूवी बन गई है। छठे नंबर पर है स्कोडा की कुशाक कॉम्पैक्ट एसयूवी, जो फोक्सवैगन टाइगुन की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है, जहां कुशाक ने अडल्ट और चाइल्ड सेफ्टी में फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग्स हासिल की थी। सातवें नंबर पर है Mahindra Scorpio N. Scorpio N SUV Mahindra and Mahindra की प्रमुख स्कॉर्पियो एसयूवी का न्यू जनरेशन वेरिएंट है, जहां ये वर्तमान में भारत की सबसे सुरक्षित एसयूवीज में से एक है, जिसने ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट में 58.1 अंक हासिल किए थे और इसी वजह से एसयूवी ने एडल्ट सेफ्टी में फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग हासिल की थी। लेकिन इस एसयूवी को चाइल्ड सेफ्टी में केवल तीन स्टार सेफ्टी रेटिंग्स ही हासिल हुई थी। टॉप टेन सेफेस्ट कारों की लिस्ट में आठवें नंबर पर भी महिंद्रा की ही गाड़ी है, जो है Mahindra XUV seven double O. Mahindra की flagship XUV seven double O SUV Scorpio N आने से पहले महिंद्रा की सबसे सेफेस्ट कार थी, जहां XUV seven double O ने अडल्ट पैसेंजर सेफ्टी प्रोग्राम में फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग्स और चाइल्ड सेफ्टी में फोर स्टार रेटिंग्स हासिल की थी। अब बढ़ते हैं नौवीं सबसे ज्यादा सेफेस्ट कार के ऊपर। तो जब ग्लोबल एनकैप ने इस छोटी सी कार की क्रैश टेस्ट रेटिंग सबको बताई थी तो एक बार तो सभी लोग शॉक्ड हो चुके थे, क्योंकि इस छोटी सी एसयूवी ने क्रैश टेस्ट में फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग्स हासिल की थी। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ टाटा पंच की, जिसने ग्लोबल एनकैप में फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग्स हासिल करके बहुत से लोगों को आश्चर्यचकित कर दिया था, जहां पंच ने टोटल स्कोर हासिल किए थे 57.34। अब बात करते हैं भारत में टॉप टेन सेफेस्ट कारों की लिस्ट में नंबर टेन की। तो यहाँ पर दसवें नंबर पर Mahindra XUV three double O ने जगह बनाई है, जहां ये ग्लोबल एनकैप में फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग हासिल करने वाली तीसरी सब कॉम्पैक्ट एसयूवी बन गई है, जिसने अडल्ट सेफ्टी में फाइव स्टार जबकि चाइल्ड सेफ्टी में फोर स्टार्स हासिल किए थे, जहां टेस्ट के दौरान XUV three double O का कुल सेफ्टी स्कोर 53.86 पॉइंट्स था। तो गाइज ये थी भारत में टॉप टेन सेफेस्ट कारों की नई लिस्ट के बारे में न्यूज अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, हैव अ गुड नाइट।